नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पॉडकास्ट में हम बात करेंगे राहुल गांधी defamation case के बारे में। मताधिकारों का अधिकार भी प्रभावित होता है। सुप्रीम कोर्ट ने राहुल गांधी की सजा पर रोक लगाई। तो आइए सुनते हैं आज के इस पॉडकास्ट को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर ले ताकि हर रोज़ आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण पॉडकास्ट सुन सकें। सुप्रीम कोर्ट ने मोदी उपनाम टिप्पणी पर आपराधिक मानहानि मामले में कांग्रेस नेता राहुल गांधी की सजा पर रोक लगा दी है। मामले में दोष सिद्धि के कारण उन्हें सांसद के रूप में अयोग्य घोषित कर दिया गया था। कोर्ट ने कहा कि जो अधिकतम सजा हो सकती थी वो राहुल गांधी को सुनाई गई। ट्रायल कोर्ट ने सजा सुनाया लेकिन कारण नहीं बताया। राहुल गांधी का बयान अपमानजनक नहीं था, प्रभाव व्यापक है। इससे न केवल याचिकाकर्ताओं का सार्वजनिक जीवन में बने रहने का अधिकार प्रभावित होता है, बल्कि उन मतदाताओं का अधिकार भी प्रभावित होता है जिन्होंने उन्हें चुना है। इन्हें ध्यान में रखते हुए और ट्रायल जज द्वारा अधिकतम सजा देने के लिए कोई कारण नहीं बताया गया। सजा के आदेश पर अंतिम फैसला आने तक रोक लगाने की जरूरत है। जस्टिस गवई ने कहा कि जहां तक सजा का सवाल है, हमने कुछ कारकों पर विचार किया है। आईपीसी की धारा चार सौ अंठानवे और चार सौ निन्यानवे के तहत दंडनीय अपराध की सामग्री अधिकतम दो वर्ष या जुर्माना या दोनों है। ट्रायल जज ने अधिकतम दो साल की सजा सुनाई है। सुप्रीम कोर्ट की चेतावनी के अलावा ट्रायल जज द्वारा इसके लिए कोई अन्य कारण नहीं बताया गया है। ध्यान देने वाली बात यह भी है कि इस अधिकतम सजा के कारण ही आरपी एक्ट के प्रावधान लागू हुए हैं। एक दिन कम सजा होती तो प्रावधान नहीं लगते। विशेष रूप से जब अपराध गैर संज्ञेय, जमानती, समझौता योग्य हो तो ट्रायल जज से अधिकतम सजा देने के लिए कारण बताने की अपेक्षा की जाती है। हालांकि अल्पीय और उच्च न्यायालय ने दोष सिद्धि पर रोक को खारिज करने के लिए बड़े-बड़े पन्ने खर्च कर दिए, फिर भी उनके आदेशों में उन पहलुओं का विचार नहीं किया गया है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी के वकील ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि गुजरात के पूर्व मंत्री पूर्णेश मोदी का मूल उपनाम मोदी नहीं है, क्योंकि वह मोड वणिक समाज से आते हैं। पूर्णेश मोदी ने तेरह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में कर्नाटक के कोलार में एक चुनावी सभा में मोदी उपनाम के संबंध में की गई कथित विवादित टिप्पणी को लेकर राहुल गांधी के खिलाफ आपराधिक मानहानि का मुकदमा दर्ज करवाया हुआ था। राहुल ने क्या टिप्पणी की थी? राहुल गांधी ने सभा में टिप्पणी की थी कि सभी चोरों का एक ही उपनाम मोदी कैसे है। कांग्रेस नेता की तरफ से पेश वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने न्यायमूर्ति वी आर गवई, न्यायमूर्ति पी एस नरसिम्हा और न्यायमूर्ति संजय कुमार की पीठ से कहा कि उनका मुवक्किल कोई कुख्यात अपराधी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा उनके खिलाफ कई मामले दर्ज कराए जाने के बावजूद उन्हें किसी भी मामले में कोई सजा नहीं हुई है।
शीर्ष अदालत गुजरात उच्च न्यायालय के फैसले को चुनौती देने वाली राहुल की याचिका पर सुनवाई कर रही थी। उच्च न्यायालय ने मोदी उपनाम से जुड़े मानहानि मामले में कांग्रेस नेता की दोष सिद्धि पर रोक लगाने के अनुरोध वाली याचिका खारिज कर दी थी। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे विस्तृत जानकारी। जुड़े रहिए Prabhasakshi के साथ।